में क्वार्ट्ज क्रिस्टल का कार्य किस प्रभाव पर आधारित है? The working of quartz crystal in the watch is based on which effect? Piezo electric effect पर आधारित है। Cannon ball is fire, the motion of ball is example of. देखिए कोई फायर किया जाता है तो इस प्रकार चलता है, ये पाथ होता है, कैनल का पाथ इस प्रकार से होता है। इसको इन वेलोसिटी ऑफ प्रोजेक्शन, इसको एंगल ऑफ प्रोजेक्शन कहते हैं, इसको रेंज कहते हैं, इसको हाइट कहते हैं और इसको जो पाथ को कहते हैं पैराबोलिक। बोलिक जो है पाथ होता है कैनल का पैराबोलिक होता है। इस टू डायमेंशन मोशन है, two dimension motion projectile motion है जो टू डायमेंशन मोशन है, पाथ है जो पैराबोलिक होता है। अब मोशन को प्रोजेक्टाइल मोशन कहते हैं। इस प्रकार मोशन को हम लोग प्रोजेक्टाइल मोशन कहते हैं, प्रोजेक्टाइल मोशन। पाथ को पैराबोलिक कहते हैं, जितना दूर गिरता है इसको रेंज कहते हैं, इसको अब मैक्सिमम हाइट कहते हैं, इसको एंगल ऑफ प्रोजेक्शन कहते हैं, इसको वेलोसिटी ऑफ प्रोजेक्शन कहते हैं। इसको work done by the cent, देखिए कोई सेंट्रीपिटल फोर्स से कोई सर्कुलर पाथ पर चल रहा है तो सेंटर की ओर जो फोर्स लगता है F equal to M V square R, इसको सेंट्रीपिटल फोर्स कहते हैं। वेलोसिटी का डायरेक्शन इधर है, परपेंडिकुलर, दो, तो दोनों के बीच में हमारे पास है एंगल 90 है, तो पावर इक्वल टू होता है फोर्स इंटू वेलोसिटी। तब हमारे पास जो हुआ दोनों के बीच F V cos theta, cos theta 90 है तो पावर जीरो हो गया। वर्क बराबर होता है पावर इंटू टाइम, तो पावर जीरो इसका मतलब वर्क भी जीरो होगा। तो सेंट्रीपिटल फोर्स कोई कार्य नहीं करता है, कारण सेंट्रीपिटल फोर्स और डिस्प्लेसमेंट के बीच में एंगल 90 है। If a body slide on the surface, force resisting the motion between them is called friction force कहते हैं। देखिए कोई ऑब्जेक्ट इस पर चल रहा है, मोशन इधर है, मोशन अगर इधर है तो नीचे mg लगेगा इस पर ग्रेविटी, ऊपर नॉर्मल रिएक्शन लगेगा, और इसके मोशन के अपोजिट में जो फोर्स लगता है उसको फ्रिक्शन कहते हैं। फ्रिक्शन फोर्स जो मोशन को अपोज करता है, या नॉन कंजर्वेटिव फोर्स है ये। फ्रिक्शन जो है non conservative force, friction is non conservative force.
नेफोमीटर के साथ क्या मापा जाता है? What is a measure with the nephelometer? इससे क्लाउड का वॉल्यूम और क्लाउड का स्पीड नापा जाता है। एग्जाम्पल ऑफ लॉन्गिट्यूडनल वेव। देखिए लॉन्गिट्यूडनल वेव में अगर वेव इधर जा रहा है, मोशन इधर है, तो पार्टिकल ऑफ मीडियम इसी डायरेक्शन में वाइब्रेट करता हो, तो इसको लॉन्गिट्यूडनल वेव कहते हैं। Longitudinal wave, motion of particle in vibration of particle in direction of motion of the wave is called longitudinal wave. जो साउंड वेव है लॉन्गिट्यूडनल वेव है, और ट्रांसवर्स वेव दूसरा होता है। जो अगर मोशन इधर है और पार्टिकल ऑफ मीडियम जो है इस प्रकार से वाइब्रेट करे परपेंडिकुलर में, तो इसको ट्रांसवर्स वेव कहते हैं, ट्रांसवर्स वेव। तो बाकी जो है सारा जो है ट्रांसवर्स वेव है, ये ट्रांसवर्स वेव है, तीनों है जो ट्रांसवर्स वेव है। Heat wave, radio wave and electromagnetic wave transverse wave है। साउंड वेव इन एयर में जो होता है वो हमेशा लॉन्गिट्यूडनल वेव होता है। Which law state that the induced EMF is directly proportional to the proportional to the rate of change of magnetic flux linkage, rate of cutting of the magnetic flux, जिसको कहते हैं Faraday law of electromagnetic induction. Lenz law हमको देता है direction, direction of induced, induced current. Hooke law देता है stress proportional to strain, stress proportional to strain. Ohm's law देता है V proportional to I. And Faraday law देता है induced EMF equal to minus d phi by D T, जहाँ चेंज ऑफ मैग्नेटिक फ्लक्स है, फाई जहाँ है चेंज इन मैग्नेटिक फ्लक्स। तो which state that the induced of EMF is directly proportional to the rate of change of magnetic flux linkage or rate of cutting of magnetic flux. कौन सा नियम बताता है कि प्रेरित ईएमएफ चुंबकीय फ्लक्स लिंकेज के परिवर्तन की दर और चुंबकीय फ्लक्स के लिंकेज के कटने की दर को सीधे अनुपाती होता है, तो इसको हम लोग फ्राइडे लॉ कहते हैं। कहता है कोई अगर सरफेस है एरिया, इससे कोई मैग्नेटिक फील्ड जा रहा है, तो मैग्नेटिक फ्लक्स कहते हैं कितना फील्ड इससे लाइन ऑफ फोर्स जा रहा है। मैग्नेटिक फ्लक्स का डिफिनेशन होता है।
B dot D S, B dot S. तो इसमें जो चेंज होता है d phi by d t equal to को ही हम लोग ई एम एफ कहते हैं। ये फ्राइडे ने दिया था। डेंसिटी ऑफ वाटर, देखिए डेंसिटी ऑफ वाटर जो है वेरी करता है टेम्परेचर से। अगर हम इसको डेंसिटी ले, डेंसिटी ले इधर बाट डेंसिटी, इधर टेम्परेचर ले, इसका ग्राफ खींचते हैं, इधर हम टेम्परेचर लेते हैं, टेम्परेचर, तो डेंसिटी हमारे पास बढ़ते हुए जाता है, चार डिग्री पर मैक्सिमम हो जाता है, चार डिग्री सेल्सियस पर मैक्सिमम हो जाता है, उसके बाद फिर घटने लगता है डेंसिटी, चार पर इसका डेंसिटी मैक्सिमम हो जाता है। तो यही पूछा गया कि वाटर की डेंसिटी किस टेम्परेचर पर मैक्सिमम होता है, तो वाटर के डेंसिटी चार पर मैक्सिमम होता है। The ratio of total distance traveled by the body to the total time taken by it is called average speed. Average speed का डिफिनेशन ही है तो एवरेज स्पीड इक्वल टू होता है, एवरेज स्पीड इक्वल टू होता है total distance, distance by time interval. ये डिफिनेशन ही है टाइम इंटरवल, ये एवरेज स्पीड का डिफिनेशन ही है। The ratio of the total distance travelled by the body to the total time taken by it is called average speed. यदि किसी सिस्टम पर कार्य करने वाला टॉर्क का वेक्टर योग शून्य हो तो वस्तु क्या होगा? If the vector sum of the torques acting on a system is zero, then object in, इसको कहते हैं रोटेशनल इक्विलिब्रियम। अगर किसी ऑब्जेक्ट पर फोर्स जीरो हो जाए, total sum of force is equal to zero, तो उसको कहते हैं linear equilibrium. Linear equilibrium, force zero हो जाए तो इक्विलिब्रियम। अगर टॉर्क जीरो हो जाए, टाउ जीरो हो जाए, तो इसको कहते हैं rotational equilibrium. Rotational equilibrium. Static equilibrium किसको कहते हैं? Static equilibrium resultant force zero है, रिजल्टेंट फोर्स जीरो है तो और वेलोसिटी भी जीरो है, तो इसको कहेंगे स्टैटिक इक्विलिब्रियम। ट्रांसलेशनल इक्विलिब्रियम कहेंगे कि रिजल्टेंट फोर्स जीरो है, तो ट्रांसलेशनल इक्विलिब्रियम करेंगे। इसी तीनों एक ही का नाम है, तीनों में रिजल्टेंट फोर्स जीरो होता है तो उसको ट्रांसलेशनल इक्विलिब्रियम, जब टॉर्क जीरो होता है तो रोटेशनल इक्विलिब्रियम। तीनों एक ही का भिन्न भिन्न नाम दिया हुआ है, तीनों में फोर्स जीरो होगा। Static equilibrium, translational equilibrium, linear equilibrium, तीनों का सेम मीनिंग होता है। इलेक्ट्रिक मोटर कन्वर्ट, देखिए इलेक्ट्रिक मोटर क्या करता है, इलेक्ट्रिकल को मैकेनिकल में बदल देता है, इलेक्ट्रिकल एनर्जी को इलेक्ट्रिकल एनर्जी को बदल देता है मैकेनिकल एनर्जी में, मैकेनिकल एनर्जी में बदल देता है। मोटर जो है, मोटर जो हमारा है इलेक्ट्रिकल एनर्जी को मैकेनिकल एनर्जी में बदल देता है। Electric motor convert electrical energy into mechanical energy. Pitch of the, जो ध्वनि को पिच निर्धारित करता है, pitch determine the pitch of the sound. जो साउंड का पिच जो होता है, पिच डिपेंड करता है फ्रीक्वेंसी पर, पिच डायरेक्टली फ्रीक्वेंसी पर डिपेंड करता है। जिसका फ्रीक्वेंसी हाई होगा पिच हाई होगा, जिसका पिच लो होगा फ्रीक्वेंसी लो होगा। देखिए V two A S equal to V square minus U square है, इसमें टू तो कांस्टेंट है, ए एक्सेलरेशन है, एक्सेलरेशन, एस है जो डिस्प्लेसमेंट है, डिस्प्लेसमेंट है, यू इनिशियल वेलोसिटी है, इनिशियल वेलोसिटी, वी है जो फाइनल वेलोसिटी है, फाइनल वेलोसिटी। तो पूछा गया है कि in equation two A S V square minus U square में एस क्या दर्शाता है, तो एस क्या दर्शाता है, displacement. During the motion of object along a straight line, change in velocity is zero. Velocity change in velocity zero है, तो देखिए एक्सेलरेशन इक्वल टू होता है change in velocity by time, तो ये जीरो हो गया, इसका मतलब एक्सेलरेशन जीरो हो गया। एक्सेलरेशन जीरो होता है तो उसको हम कहते हैं यूनिफॉर्म मोशन। किसी ऑब्जेक्ट का एक्सेलरेशन जीरो हो जाए तो मोशन कहेंगे uniform. Change in velocity zero होने का मतलब एक्सेलरेशन जीरो है, एक्सेलरेशन जीरो हो जाता है तो मोशन को यूनिफॉर्म कहते हैं।
In the equation of motion v equal to u plus at, in equation of motion v equal to u plus at represent v equal to u plus at में u जो है इनिशियल वेलोसिटी है, v equal to u plus at, इसमें v जो है फाइनल वेलोसिटी है, फाइनल वेलोसिटी, a जो है एक्सेलरेशन है, एक्सेलरेशन है, t है जो टाइम है, एंड u जो है, u है initial velocity, initial velocity, u initial velocity है। What is a common characteristic of the element in the same periodic? देखिए जो एक ग्रुप में होगा एलिमेंट, ये ग्रुप है, इस ग्रुप में सभी का लास्ट ऑर्बिट का स्ट्रक्चर सेम होगा, लास्ट में एस वन ही होगा, सभी के लास्ट में एस वन होगा, ग्रुप वन में लास्ट में सब भी होगा जो एस वन होगा। उसी प्रकार ग्रुप टू में है तो लास्ट में एस टू होगा, सभी का पहचान ही है। तो ग्रुप वन में जितने एलिमेंट है सबके लास्ट में सेम वैलेंस इलेक्ट्रॉन होगा और वन होगा। Total number of electron, electron in the outermost shells same होगा आउटर मोस्ट सेल में सभी में, ग्रुप वन में। ग्रुप टू में दो होगा, ग्रुप थ्री में तीन होगा आउटर मोस्ट इलेक्ट्रॉन। प्रत्येक ग्रुप का पहचान उसके आउटर मोस्ट इलेक्ट्रॉन से ही होता है। Atomic bomb based on the principle of, atom bomb जो है न्यूक्लियस फ्यूजन पर काम करता है। What happen when the S and P orbital overlap? जब एस और पी, देखिए एस का शेप ऐसा होता है, पी का डैम्बुल होता है इस प्रकार से। एस का शेप या एस का शेप हुआ, पी का शेप जो होता है, तीन इसके ब्रांच होते हैं। यह एस पी मतलब एगो एस और पी का मतलब होता है एगो एस एगो पी मिलेगा। तो देखिए हमारे पास एस ऐसा है, एगो पी मिलेगा, तो इसका इस प्रकार से शेप है, तो इसका शेप बन जाएगा इस प्रकार से, इस प्रकार से शेप बन जाएगा। तो दोनों दो ऑर्बिट बना, दोनों के बीच में एंगल कितना हो गया 180 डिग्री।
आवर्त सारणी में एक ही समूह के तत्वों को समान विशेषता क्या होती है? पर आउट में वैलेंस इलेक्ट्रॉन सेम होता है। जिसका उपयोग अपच के इलाज के लिए किया जाता है उसे क्या कहते हैं? Which is use to treat the indigestion is called antacid. What does the catalyst do in the reaction? Catalyst क्या करता है किसी रिएक्शन में? रेट का, रेट ऑफ रिएक्शन चेंज कर देता है। कैटलिस्ट का काम है कि रिएक्शन को रेट को बढ़ा देना है। Catalyst is nothing but final product गलत है। Does not alter the rate of reaction गलत है। Speed up the chemical rate of reaction या स्पीड अप कर देता है केमिकल रिएक्शन को। कैटलिस्ट का काम है कि रिएक्शन का रेट को बदल देना। Which part of brain है control the emotion reaction in our body? DPT vaccine is the administered to prevent the disease of diphtheria, pesteria and tetanus. एक मनुष्य के हाफ आदमी के ब्लड मैन में होता है पॉइंट पॉइंट फाइव लीटर से सिक्स पॉइंट फाइव लीटर तक। वोमेन में होता है पाँच लीटर से छः लीटर के बीच में। तो पूछ रहा है कि एक वयस्क मानव के समान रक्त की मात्रा क्या होती है, तो एवरेज फाइव लीटर होता है। पाइप नेचुरल गैस का यूज करते हैं हम लोग कुकिंग में। कुकिंग में नेचुरल गैस का होता है, पीएनजी का मतलब ही होता है pipe natural gas use for the cooking purpose. Who is known as the father of botany? Thermotes known.